नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे 2021 Hyundai Venue SX Turbo variant के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का एक कंप्लीट वॉक अराउंड रिव्यू करके दिखाऊंगा, क्या-क्या फीचर्स आपको गाड़ी के एक्सटीरियर और इंटीरियर में मिलते हैं। इस गाड़ी की एक शोरूम कीमत है 10.07 lakhs रुपीज़ और इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1 लीटर का 3 cylinder turbo charge petrol engine, जो कि प्रोड्यूस करता है 118 bhp की पावर, 172 nm का Torque. अगर सेफ्टी की बात करी जाए तो इस गाड़ी के अंदर आपको 2 एयरबैग, ABS, EBD जैसे फीचर्स मिलते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के एक्सटीरियर के फीचर्स के बारे में। एक्सटीरियर के फीचर्स की अगर बात करी जाए तो आप देख सकते हैं फ्रंट प्रोफाइल से ऊपर की साइड आपको इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं इंडिकेटर्स, उसके जस्ट नीचे आपको दिए गए हैं एलईडी डीआरएल्स और प्रोजेक्टर आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं हेडलाइट्स, जो कि आपकी कॉर्निंग हेडलाइट्स भी हैं। प्रोजेक्टर आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं फॉग लैंप्स। फ्रंट ग्रिल्स का आप एरिया देख सकते हैं, काफ़ी बड़े पार्ट में आपको फ्रंट ग्रिल्स मिलती हैं जो कि क्रोम के साथ यहाँ पे आपको मिलती हैं। बिल्कुल सेंटर में Hyundai का लोगो और इसी के जस्ट नीचे आप देख सकते हैं फ्रंट बम्पर में आपको नीचे की साइड सिल्वर फिनिशिंग में मिलती है स्किड प्लेट। और दोस्तों ये जो आपको हेडलाइट मिलती हैं ऑटोमेटिक हेडलाइट्स भी ये हैं। बात करें टायर प्रोफाइल की, two one five by sixty R sixteen आपको टायर प्रोफाइल मिलती है और ये आपको यहाँ पे अलॉय व्हील्स का ऑप्शन नहीं मिलता है। ये जो आप देख रहे हैं ये इस गाड़ी की व्हील कैप्स हैं। फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं, रियर टायर में आपको मिलते हैं ड्रम ब्रेक्स। बॉडी कलर आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं ओ आर वी एम्स। यहीं पर आपको इंडिकेटर का ऑप्शन मिलता है। इलेक्ट्रिकली आप इनको फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली आप इनको एडजस्ट भी कर सकते हैं। बॉडी कलर ही आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं डोर हैंडल्स। ऊपर आपको रूफ में मिलती हैं रूफ रेल्स जो कि सिल्वर कलर में है और सनरूफ का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे गाड़ी के अंदर दिया गया है। सनरूफ मैं आपको गाड़ी के इंटीरियर में चल के बाद में जरूर दिखाऊंगा। गाड़ी की लेंथ आपको मिलती है three double nine five M M की और दोस्तों जो गाड़ी की विड्थ है वो है one double seven zero M M, जो कि काफ़ी अच्छी विड्थ है। पीछे की साइड रूफ में आपको देखने को मिलता है शार्क फिन एंटीना और यहीं पर आपको बैक ग्लास के अंदर मिलता है डिफोगर। और दोस्तों पीछे से कुछ इस तरीके की आपको लुक्स मिलती हैं। बिल्कुल सेंटर में Hyundai का लोगो, उसके जस्ट नीचे आपको वेन्यू की बैजिंग मिलती है। गाड़ी के राइट हैंड साइड पर आपको यहाँ पे मिलती है टर्बो की बैजिंग। एलईडी आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं टेल लाइट्स। नीचे की साइड यहीं पर आपको देखने को मिलते हैं रिफ्लेक्टर्स। बैक बम्पर में भी आप देख सकते हैं पीछे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं दोस्तों। और नीचे की साइड यहाँ पे आपको बैक बम्पर में मिलती है सिल्वर फिनिशिंग में skid plate. Reverse parking camera का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया गया है, जिसकी क्वालिटी मैं आपको इंटीरियर में चल के इसकी टच स्क्रीन के अंदर दिखाऊंगा। 190 mm की आपको गाड़ी के अंदर मिलती है Ground clearance. इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको मिलती है 45 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी। फिलहाल चलते हैं इंटीरियर में, उससे पहले आपको इसकी की दिखाता हूँ। एक आपको रिमोट की मिलती है जो कि फ्लिप की है, दूसरी आपको मिलती है सिंपल की। तीन बटन्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं और जैसे ही आप गाड़ी को अनलॉक करते हैं ओ आर वी एम्स अनफोल्ड हो जाते हैं। ड्राइवर साइड डोर में आपको चारों ही पावर विंडोज के कंट्रोल्स मिलते हैं। जो ड्राइवर साइड विंडो है वो आपकी ऑटो डाउन व ऑटो अप है। नीचे आपको स्पीकर दिया गया है, बोतल होल्डर का स्पेस, डोर पॉकेट का स्पेस और दोस्तों सिल्वर फिनिशिंग में आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं डोर ओपनर।
कंप्लीट ब्लैक कलर का आपको गाड़ी के अंदर मिलता है इंटीरियर। फ्रंट की दोनों सीट्स में आपको मिलते हैं एडजस्टेबल हेडरेस्ट और जो गाड़ी की ड्राइवर साइड सीट है यहाँ पे आपको हाइट एडजस्ट करने का भी ऑप्शन जो है वो दिया गया है। SX variant होने के बावजूद आपको गाड़ी में इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं दिया गया है। ड्राइवर के राइट हैंड साइड पर आपको मिलता है हेडलाइट लेवलर और कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलती है इंटीरियर की फिनिशिंग। टिल्ट एडजस्टेबल ये स्टीयरिंग है जो कि लेदर रैप्ड स्टीयरिंग है। लेफ्ट हैंड साइड पर आपको ऑडियो के कंट्रोल्स मिलते हैं, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट, और राइट हैंड साइड पर आपको एमआईडी के कंट्रोल्स व क्रूज कंट्रोल के फीचर्स यहाँ पे दोस्तों दिए गए हैं। बात करी जाए अगर इसकी एमआईडी की तो एनालॉग आपको एमआईडी मिलती है। लेफ्ट हैंड साइड पर आपको मिलता है गाड़ी के अंदर RPM meter, right hand side पर आपको स्पीडोमीटर मिलता है और बिल्कुल सेंटर में आपको एक डिजिटल डिस्प्ले दी गई है जिसके कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग में दिए गए हैं। यहाँ पे आप trip A, trip B, average fuel economy, ये सब चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। अगर बात करी जाए दोस्तों इस गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम की, 8 इंच की यहाँ पे आपको टच स्क्रीन दी गई है जिसके अंदर आपको aux connectivity, Bluetooth connectivity, Android Auto, Apple CarPlay जैसे फीचर्स मिलते हैं और टच का रिस्पॉन्स भी काफ़ी क्विक है। रिवर्स पार्किंग कैमरा की ऐसी कुछ क्वालिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। नेविगेशन का ऑप्शन यहाँ पे आपको इसके अंदर नहीं मिलता है और फिजिकल बटन्स भी यहाँ पे आपको इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के लिए दिए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, aux connectivity, integrated two DIN audio, Bluetooth connectivity जैसे सभी फीचर्स यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर दिए गए हैं और टच का रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। काफ़ी सारे फीचर्स भी यहाँ पे आपको टच स्क्रीन से रिलेटेड देख सकते हैं। आप नाइट के हिसाब से भी आप इसकी ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं और डे के हिसाब से भी। तो ये सारे फीचर्स हैं इनके इंफोटेनमेंट सिस्टम के और आप यहीं पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप के आपको मिलते हैं गाड़ी के अंदर। सेंटर में एसी वेंट, नीचे की साइड आपको देखने को मिलता है इस गाड़ी के अंदर ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। यहीं पे आपको नीचे की साइड देखने को मिलता है यूएसबी पोर्ट, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट और दोस्तों 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी यहाँ पे अवेलेबल है। यहीं पे आपको दो बोतल होल्डर का स्पेस दिया गया है, एक छोटी बोतल रखने के लिए और एक बड़ी बोतल रखने के लिए, और सेंटर में आपको दिया गया है आर्म रेस्ट। काफ़ी अच्छी स्टोरेज के साथ ये यहाँ पे है। अगर बात करी जाए और फीचर्स के बारे में दोस्तों तो इस गाड़ी के अंदर आपको मैनुअल IRVM भी यहाँ पे दिया गया है। नाइट के टाइम ड्राइव करते हुए काफ़ी हेल्पफुल है। रूफ में आपको मिलती है गाड़ी के अंदर दो हेलोजन लाइट्स और यहीं पे आपको गाड़ी के अंदर मिलता है हम सब भारतीयों का सबसे पसंदीदा फीचर, यानी कि गाड़ी के अंदर आपको सनरूफ भी दी गई है और काफ़ी बड़े साइज़ की है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जिस हिसाब से इस गाड़ी के प्राइस रखे गए हैं और जो इसके अंदर फीचर्स दिए गए हैं इस वेरिएंट के अंदर, क्या आपको वो प्राइस के हिसाब से जस्टिफाइड लगता है या नहीं लगता है? अपनी राय नीचे ज़रूर बताएं। को ड्राइवर साइड आपको यहाँ पे काफ़ी बड़े साइज़ का वैनिटी मिरर मिलता है। गाड़ी के अंदर आपको फोल्डेबल मिलते हैं ग्रैब हैंडल्स और ड्राइवर साइड आपको यहाँ पे कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, सिर्फ आपको मिलता है टिकट होल्डर का स्पेस। तो ये सारे फीचर्स थे फ्रंट के। अब चलते हैं इस गाड़ी की सेकंड रो की तरफ और ये है इसका सेकंड रो का डोर। यहाँ पे आपको पावर विंडो का स्विच दिया गया है, नीचे आपको बोतल होल्डर का स्पेस दिया गया है, स्पीकर दिया गया है और सिल्वर फिनिशिंग में डोर ओपनर।
रियर की जो सीट है यहाँ पे आपको दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, बट आपको सेंटर में कोई भी आर्मरेस्ट का ऑप्शन जो है वो यहाँ पे नहीं दिया गया है, ना ही आप इन सीट्स को सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में फोल्ड कर सकते हैं। तो ड्राइवर साइड सीट को मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करा है। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है, तो मेरी हाइट के जब सेम बंदे आगे पीछे बैठते हैं तो दो से ढाई इंच का यहाँ पे आपको नी रूम मिलता है। रियर में आपको एसी वेंट दिए गए हैं, नीचे एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट और अंडर थाई सपोर्ट भी गाड़ी की ठीक है मेरी हाइट के अकॉर्डिंग। बात करूँ अगर स्पेस की तो दो अडल्ट और एक छोटा बच्चा ही यहाँ पे इजीली कंफर्टेबल होकर बैठ पाएंगे। रियर में भी आपको दोनों ही साइड, लेफ्ट और राइट दोनों ही साइड मिलते हैं फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स और रूफ के सेंटर में आपको दी गई है एक हेलोजन लाइट। ऐसा कुछ आपको रियर सीट पे बैठने के बाद इसकी सनरूफ का व्यू मिलता है और रियर सीट पे बैठने के बाद फ्रंट डैशबोर्ड की ऐसी कुछ यहाँ पे आपको मिलती है गाड़ी के अंदर फिनिशिंग। तो ये सारे फीचर्स थे इस गाड़ी के इंटीरियर के जो मैंने अभी आपको दिखाए। फिलहाल चलते हैं इस गाड़ी के बूट की तरफ और बात करते हैं इसके बूट स्पेस के बारे में। बूट एक्सेस करने के लिए यहीं पर आपको पावर बटन दिया गया है। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे आपकी गाड़ी का बूट ओपन हो जाएगा और यहीं पर आपको इस गाड़ी के अंदर रियर पार्सल ट्रे का ऑप्शन भी दिया गया है और 350 लीटर्स का आपको दोस्तों गाड़ी के अंदर मिलता है बूट स्पेस। बूट के अंदर आपको एक हेलोजन लाइट भी दी गई है जो रात के टाइम काफ़ी हेल्पफुल है। एक प्रोफाइल छोटा यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील मिलता है one ninety five by sixty five R fifteen. फिलहाल दोस्तों बूट को करते हैं बंद और कंक्लूड करते हैं इस वीडियो को। तो स्पेसिफिकली अगर बात करी जाए, अगर किसी भाई को वेन्यू ही पसंद है और उनको 1.2 लीटर इसका अंडर पावर लगता है और डीजल उनको लेनी नहीं है, फिर तो वो इस गाड़ी के टर्बो चार्ज की तरफ जा सकते हैं। और वेरिएंट के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो जिस हिसाब से प्राइस है और एस एक्स वेरिएंट है तो फीचर्स तो मुझे इसके देखने में काफ़ी कम लगे हैं। थोड़े और फीचर्स इसके अंदर बढ़ाने चाहिए थे, जैसे कि अलॉय व्हील्स तो ज़रूर डालने चाहिए थे, वाइपर देना चाहिए था गाड़ी के अंदर, और दोस्तों स्पेयर व्हील भी आपको एक प्रोफाइल छोटा मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो एस एक्स वेरिएंट होने के बावजूद भी इस गाड़ी के अंदर मुझे जस्टिफाई नहीं लगते हैं। ये मेरा ओपिनियन था, आपकी क्या राय है आप भी नीचे कमेंट में जाके बता सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में यही सब बातें थी। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you very much.